भाजपा की नई योज नहें तैयार, भाजपा ओफिश में सभी नौजबान बनेंगे चोकीदार मंंतरी का बेटा बनेगा B,C,C,I का सेक्रेटरि और किसान मंदूर का बेटा बनेगा भाजपा ओफिश में सिकुरिटी गार्ट हाईरे हिपोक्रेसी स्ची rights मानने प्रधानमंत्री जी बोले थे कि हर साल 2 करोन नौकरी दी जाएगी क्या मीडिया भाले मोधी जी बोले थे कि हम बोले थे कि मेंगाई कम होगी बोले थे छाते में पंद्रे लाक और अएगा भोले थे nation अच्छा दिन आएगा मोधी जी के स्टाइल में पूछूं क्या आया क्या अंग्रेजों के चापलूसों से भी मुक्त कराएंगे इस बात को याद रखिएगा इस बात को याद रखिएगा कि आपने देश के साथ जो खिलवार किया है उस खिलवार के खिलाप हैं हम उस खिलवार के खिलाब क्यूं है हम कि आपने इस देश को सपना दिखा करके आपने इस देश के लोगों को उम्मीद जगा करके उनके साथ धोखा किया है यह हम नहीं बोले थे सुस सिरी सिरी 108 सिरी मान्या प्रधानमंत्री जी बोले थे कि हर साल दो करोन नौकरी दी जाएगी क्या मीडिया भाले मोदी जी बोले थे न कि हम बोले थे अरे बोलिये न महराज आपको भी बोलना परेगा याद रखिएगा इस बात को सब की बारी आएगी इस बात को याद रखिएगा अरे हमारे लिए क्या है जब तक जेल में चना रहेगा आना जाना लगा रहेगा हमको कोई दिक्कत नहीं है लेकिन बारी सब की आएगी इस बात को याद रखिएगा कहे थे न मोदी जी कि हर साल दो करोर रोजगार देंगे बोले थे कि नहीं बोले थे अरे बोलिए न आप कॉंग्रस के कार करता है भाजपा के थोड़े हैं के डर जाएंगे बोलिए बोले थे ना बोले थे ना कि महंगाई कम होगी बोले थे ना खाते में 15 लाख रुपया आएगा बोले थे ना अच्छा दिन आएगा आया क्या मोदीजी के स्टाइल में पूछूं क्या आया क्या अब नया जुमला आया है अब नया जुमला आया है कि हम अगनी पथ ले करके आए है एक भाजपा का निता इमानदार है कैलास बिज़ा बर्गिया को धन्यवाद देना चाहिए कम से कम उसने इस देश के नोजवानों की संका दूर कर दी उन्होंने बता दिया बाजपा की नई योजना है तैयार बाजपा ओफिस में सभी नोजवान बनेंगे चोकीदार यही योजना है ना लेकिन मैं कहता हूँ बिजे बर्गिया जी आपका बेटा बल्ला भूदवरिया चलाता है अपसद पर बैट चला रहा था उसको बिजे पी ओफिस में क्यों नहीं सिकुरिटी गाड बना देते हैं मंत्री का बेटा बनेगा सेक्रेटरी मंत्री का बेटा बनेगा बिसी सियाई का सेक्रेटरी और किसान मजदूर का बेटा बनेगा भाजपो आफिसमे सिकुरिटी गाड हाइरे हिपोक्रेसी इसी को हिपोक्रेसी कहते हैं न और बहिमानी किसको कहते हैं देश की जनता को लगा कि जब मोदी जी बोल रहे हैं तो सची बोलेंगे मोदी जी की हर बात को मान लिया देश के लोगों ने मोदी जी ने कहा दीपक जलाओ तो देश ने दीपक जलाया मोदी जी ने कहा बत्ती बुझाओ तो देश ने बत्ती बुझाया मोदी जी ने कहा थाली बजाओ तो देश ने थाली बजाया सब कुछ किया इस देश ने लेकिन देश अब तक इंतजार कर रहा है कि मुदी जी जो हमको कहे थे उसमें से एक भी चीज पूरा नहीं किये है और ये देश की जो परिस्थिती है इस परिस्थिती पे मुखड ओकर के हमारे नेता बोलते है इस बात का हमको गर्ब है कि सरकार के सामने बिना जुके कोई लरता है और करके तो उसका नाम राहुल गांधी है उसको डराना चाहते हैं उसको डराना चाहते हैं उसको जुकाना चाहते हैं अरे आप कहते हैं मोदी जी मैं भी चोकिदार मुदी जी के समर्थन में लोग कहते हैं मैं भी चोकीदार ये चोकीदार नहीं है ये देश के ठेकेदार है और ये देश के ठेकेदार कैसे है क्योंकि इस देश के लोगों का उनके भविष को ये ठेके पे कर देना चाहते है ये जो अगनीपत योजना है इसकी मोटी मोटी बात आप समझ लीजिए मैं बड़े ध्यान से सारा प्रेस कॉन्फरेंस सुन रहा हूँ प्रेस कॉन्फरेंस में सरकार जिलेवी की तरह गोल गोल कर रही है हर चीज को सब कुछ बोल रही है सब फाइदा गिना रही है हो सकता है कि कोई भाजपा का मंत्री ये भी आकर के कह दे कि अगनीपस योजना में सामिल होने के बाद आपका बाल नहीं गिरेगा जिस तरीके से उसके फाइदे गिनाये जा रहे हैं लेकिन असली बात नहीं बताया जा रहा है एक सिंपल सवाल है सरकार को इस बात का जवाब देश के नौजवानों को देना चाहिए क्या सिंपल सवाल है कि जो भरतियां हो रही थी वो भरती होगी की नहीं होगी सवाल नमबर एक सिंपल बात है पहले आर्मी में हर साल 75,000 कम से कम लोग बहाल होते थे बाद में बीजेपी ने इसको घटा करके 50,000 कर दिया और पिछले दो साल में अब तीसरा साल है 50,000 लोगों को भी की भी भरती नहीं की गई बहाना क्या दिया गया बहाना दिया गया कि कोरोना था इसलिए भरती नहीं किये हाई मोदी जी कोरोना था तो चुनाऑ लर लीए बंगाल में जा करके दीदी ओ दीदी कर लीए सब जगा चुनाँ हो गया उत्तर प्रदेश का चुनाँ हो गया बुल्डोजर बावा आ गये लेकिन आर्मी की भरती नहीं हुई यह बैमानी है कि नहीं है रोजगार देने में कोडोना है अचुनाव लरने में कोडोना नहीं है और अगर आप बैकलोग को देखेंगे पचास हजार को अगर मालने तब भी देड़ लाख बहाली होनी चाहिए थी देड़ लाख ये बहाली नहीं कर रहे हैं देर लाख बहाली ये करेंगे कि नहीं करेंगे इसको ये नहीं बता रहे हैं उपर से ये एक नया योजना ले करके आ गए हैं तो एक छोटा सा कहानी हमको याद आ रहा है बच्चा बहुत जोर जोर से रो रहा था कहां मम्मी दूध पिला दो दूध पिला दो मम्मी उसको लोग मांग रहे थे हर साल दो करोड नौकरी इन्होंने हर साल दो करोड नौकरी नहीं दी उपर से एक नया योजना ले करके आ गए हैं पूरा का पूरा भाजपा के तंत्र को उसमें लगा दिये हैं कि आप बताईए कि अगनी पच्च के क्या फाइदे हैं अरे सिंपल सी बात है बिहार में एक कहावत है नहाया हुआ सरीर और खाया हुआ सरीर नहीं छुपता है जो चीज अच्छी होती है उसका फाइदा बताने का जरूरत नहीं होता है जो चीज में कोई खराबी होती है उसका खराबी छुपा करके आपके घर पे कोई समान बेचने के लिए आता होगा तो उस समान का सब कुछ अच्छा-च्छा ही बताता होगा आप ट्रेन में जब जाते होंगे बस में जाते होंगे तो जब जूसर बेचने वाला आता है तो एक संतरा से आपको एक गिलास जूस निकाल करके दिखाता है और वही जूसर जब आप घर पे ले करके जाईएगा तो आधा गिलास जूस भी आपको आपके घर में नहीं निकलेगा ये जो बेचने की मानसिक्ता होती है इस बेचने की मानसिक्ता के खिलाप है ये सत्यागरह दो लोगों के बीच में है जावेद अख्तर ने लिखा है एक हमारी एक और उनकी मुल्क में है आवाजे दो दो आवाज है एक वो आवाज है जो इस देश को बेचना चाहता है वो देश के सरकार में बैठे हुए है एक वो आवाज है, जो देश को बचाना चाहता है, वो सरकों पे ख़णा हूँ, जंतरमंतर पे बैठा हूआ है, वो सत्यागरह कर रहा है, और ये सत्यागरह हम इसलिए कर रहे हैं, कि सरकार के जूट को हम समझ रहे हैं जूट क्या है जूट है कि ये लोग पर्मानेंट बहाली को बंद करने जा रहे हैं पर्मानेंट बहालियां नहीं होगी अगर ये पर्मानेंट बहाली करना चाहते हैं तो सिर्फ Central Government में 28 लाख पोस्ट खाली है ये पर्मानेंट बहाली बंद करके ठेका करन के फाइदे देश को समझा रहे हैं जब भी देश में कोई ठेका करन किया जाता है तो सिर्फ उसका फाइदा ही फाइदा बताया जाता है जब भी देश की कोई सार्वजनिक समपत्ति बेची जाती है तो उसका फाइदा ही फाइदा बताया जाता है लेकिन इस बात को याद रखिएगा कि देश में अगर सारी सार्वजनिक समपत्तियों को बेच दिया गया तो देश का क्या होगा एक बार आप इस बात पर विचार कीजिएगा कि अगर Air India नहीं रहेगा अगर नहीं होगा Air India तो क्या करेंगे जोती रादित सिंधिया समझना है कि नहीं समझना है आप हमको बताइए कि सरकारी रेलवे नहीं होना चाहिए सरकारी PSNL नहीं होना चाहिए इनके हिसाब से सेना में नियमित नौकरी नहीं होनी चाहिए जब सब कुछ सरकारी नहीं होना चाहिए तो सरकारी परधानमंत्री लेकर के ढोल बजाएंगे फिर सरकारी परधानमंत्री भी क्यों होना चाहिए सरकारी संसद भी क्यों होना चाहिए देश का मतलब होता है देश की राष्ट्रिय संपत्ती देश का मतलब होता है देश की राष्ट्रिय सेना देश का मतलब होता है देश के लोगों का सम्मान इसलिए मैं आप तमाम लोगों से यागरह करने के लिए आया हूँ Congress Party की लड़ाई सिर्फ अपने नेता को बचाने की लड़ाई नहीं है Congress Party की लड़ाई इस देश को बचाने की लड़ाई है वो देश जिस देश को गांधी ने बनाया है जिस देश को नहरू मुलाना अबुल कलाम आजाद ने बनाया है उस देश को बचाने की जालाई है Congress Party को लेकर के भाजपा लगातार प्रचार करती है कि अगर Congress किसी चीज का भिरोध कर रहा है तो सही होगा तो आप बताइए हम भाजपा का भिरोध करते हैं देश के संभिधान का समर्थन करते हैं और उस संभिधान को हमने बनाया है Congress Party ने बनाया है इसलिए एक कहावत कही जाती है जाके पैरन फटे बिवाई वो का जाने फीर पड़ाई जो Party देश को आजादी दिलाई है वही Party इस देश की आजादी की रक्षा कर सकती है इसी आसा और उम्मीद के साथ कि सत्व रहिंसा के रास्ते पर चलेंगे सत्याग्रह के रास्ते पर चलेंगे जूट को हराएंगे जूट पर सच भारी है सत्याग्रह जारी है यह सत्याग्रह जारी रहेगा बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद